जितना भी ज्ञान है बेद से लेकर रामायण तक का उन सब ज्ञानों का परिणाम है संकीर्तन ये जो आप लोग कर रहे हैं भगवान का नाम भगवान का गुण भगवान की लीला आधिका गान करना हमारे देश में बहुत संकीर्तन होता है भगवान का नाम लोग नहीं लेते राम राम करते हैं श्याम श्याम करते हैं लेकिन ये भगवान का नाम नहीं है फिर क्या है भगवान का नाम ये जो गुरु लोग कान फूगते हैं वो है अरे नहीं वो नहीं भगवान का नाम का मतलब पहले भगवान को मन से सामने खड़ा करो फिर नाम लो अर्थात रूप ध्यान पूर्बक ही भगवान का नाम लो भगवान के नाम का जब करो पूजा करो पाठ करो कुछ करो लेकिन नंबर एक भगवान का रूप ध्यान बस यहीं हम भूल कर जाते हैं बड़े बड़े उपासनाएं हमारे देश में चल लही हैं करप्षन भी टॉप का है क्यों इसलिए कि हम भगवान का नाम नहीं लेते हैं हम खाली नाम लेते हैं हमारे बेद हमारे शास्त्र हमारे पुरान कहते हैं कि ता जपस्तदर्थ भावनम आप जो नाम ले वैसी भावना बनावें मन को लगावें देखिए जितने शब्द आप स खुंते हैं बैर आग्य अनुराग प्रेम ये किस के लिए है शरीर के लिए नहीं ये मन के लिए मन के लिए मन के लिए स्वाण अक्छाड़ों में लिकलो और सांसार से बैराग्य यह जो बाबा लोग आपको बेवकूप बनाते हैं कान फूक फूक के यह क्या है इन मंत्र है किसका मंत्र है इस मंत्र का मतलब क्या है हे भगवान आपको नमस्कार है हे भगवान हम आपके शरण में है संस्कृत में है अगर हम हिंदी में कहते हे भगवान आपको नमस्कार है हे भगवान हम आपकी शरण में है हम नमो भगवते बास्देवाई नहीं कहते हम बंगाली पंजाबी मद्रासी में बोल देते हैं तो भगवान खुश नहीं होंगे, क्या वहाँ भी भाषाबाद है, नहीं नहीं, भगवान का चैलेंज है, मामे उजे प्रपध्यनते माया में ताम तरंतिते, केवल मेरी भक्ती करने वाला, अर्थात मन का अटैच्मेंट करने वाला ही मुझे पासकता है, मन का मन का मन एओ मनुष्यानाम कारणं बंधमोक्षयो ब्रह्म बिंदू पनिशत कहता है, चेतक खल्वस बंधाय मुपते चात्मनो मतम भागवत कहती है, मन परम कारणमा मनंति भागवत कहती है, मन एओ वहिसंसारा तेजो बिंदू पनिशत कहता है, चिक्तमे वहिसंसारा मैत्रेई उपनिशत कहता है, अर्थात मन ही बंधन मोक्ष का कारण है, हम वही भूल गए, जब कर रहे हैं, एक हजार, दस हजार, बीस हजार, एक लाग, चौबिस घंटे का पाठ हो रहा है, रामैन का, गीता का, भागवत का, बेद का, यह मुह से, यह मुह की क्रिया भगवान नोट नहीं करते, किसी इंद्रिय का बर्क भगवान नोट नहीं कर तस्मात सर्वेशु कालेशु महा मनुस्मर अर्जुन निरंतर मन मुझ में रहे फिर जुद्ध कर तो मैं जुद्ध का कर्म नोट नहीं करूँगा जहां मन है उसको नोट करूँगा इतनी सी बात हमारे देश के लोगों ने नहीं समझा क्योंकि उनको समझाने वाले बाबा हो चाय पंडित हो चाय पडोसी हो नहीं समझा सके पहले रूप ध्यान करो सक्रद्यादंग प्रतिमास पहले रूप ध्यान फिर नाम लो अरे भई भगवान को बुला रहे हो न, हरे राम, हरे राम, संसार ने किसी को बुलाते हो, तो पहले रूप ध्यान करते हो न, अरे वो रमेश, तो रमेश को पहले आप मन में लाते हैं, तब मुझ से बोलते हैं, और भगवान का नाम लेते हैं, और भगवान का है, मन देख रहा है, ये बैठा है, ये बैठी है, धोल बज रहा है, बाजा बज रहा है, ये मटक रहा है, ये नाच रहा है, ये क्या है, ये उपासना नहीं ह ठगना है मन संसार में और इंद्रियां भगवान में ये उल्टा कर्म योग है अरे मन भगवान में करो इंद्रियां संसार में करो ये कर्म योग है एक नाम मतलो भगवान का केवल मन से चिंतन करो निरंतर भगवान ने सारी गीता में एक जगे कहा है मैं बड़ा आसान हूँ स्टततम योमाम स्मरति नित्यशा तस्याहम सुलभपार्थ सुलभप मैं बड़ा सुलभ हूँ मन से निरंतर चिंतन करो साततम स्मरति मन से स्मरण करो प्रहलाद ने कहा था अरे बड़ि नारायन में क्या है बैष्णो देवी में क्या है ब्रंदाबन में क्या है बगवान बगवान अरे प्रभुप्यापक सरभत्र समाना समाना छोटे बड़े भगवान नहीं होते कि ब्रंदाबन के भगवान सेंट परसेंट है और आपके भगल के मंदिर के भगवान नाइंटी परसेंट है ऐसा नहीं होता पूर्ण स्य पूर्ण माद आये पूर्ण मेवावशिष्चते भगवान सरबत्र परिपूर्ण रूप से व्यापत है यहां तक की राक्षस फिरन कशपू उसने चैलेंज किया प्रलात को तेरा भगवान मेरे घर में है राक्षस के घर में हाँ है इस खंबे में भी है हाँ है मारा गदा खंदे से भगवान निकल कर कहते हैं गदे देख मैं हूँ सरबत्र हूँ मैं एको देवस्तर भभूते शुगूढा बेद कह रहा है तो प्रलाज कहते हैं अरे मंदिर में भगवान है यही नहीं वही भगवान हिरिज आपके हरदाय में रहते हैं हरदाय में और सदा सर्वत्र आप गधे बने कुट्थे बने बिल्ली बने मरने के बाद हाँ वहाँ भी भगवान द्वास परणा सुजा सखाया समानं ब्रिक्षम बेद मंतर के अनुसार आपके रदाय में आपके साथ सदा रहते हैं एक बटे साव से कंड को अलग नहीं होते भगवान इतने दयालू है कि कोई पंगुला कहे कि क्यों जी हमारे पैर नहीं है मंदिर बगल में है मैं कैसे जाओं मुझे फ्री में भगवत प्राप्ति कराई आ है सारे पंगुले हरताल कर दे भगवान कहते हैं अरे मूर्क मैं तो हिर्दय में हूँ तेरे हिर्दय में आप सब लोग सुनते हैं हजार बार लाख बार घटगट व्यापक राम सब जगे भगवान सब के हिर्दय में हैं मानते नहीं जितनी 420 मकारी पाप दुराचार अत्याचार पापाचार हम लोग करते हैं क्यों करते हैं यह भूल गए वो अंदर बैठे नोट कर लेंगे मनुष्य से डर करके पाप कम करते हैं कि अरे देख रहा है पुलिस में रिपोर्ट कर देगा सजा हो जाएगी अब वो देख रहा है वो कह देख रहा है क्यों तुम तो कह रहे थे वो अंदर बैठा है कहतो रहे थे तो रियलाइज नहीं करते हैं कि अगर कोई रियलाइज कर ले वो अंदर बैठा है हर समय हर जगे बहुत भगवत प्राप्ति हो जाए कुछ नहीं करना राधे राधे श्याम श्याम अस्ती तेवो पलब्धस्य तत्वभावा प्रसीदत बेद कहता है तुम केबल मान लो मैं तुम्हारे हिर्दय में सदा रहता और यह सदा मानों जैसे मैं को रियलाइज करते हो मैं हूं मैं हूं जो मैं कल दिल्ली में था वही मैं हूं जो मैं रात को सोया है वही मैं हूं ऐसे ही जहां मैं हूँ वही मेरा बाप है भगवान है ये बालक और इसका पालक भगवान दोनों एक जगे तो भगवान का रूप ध्यान बस यही उपासना अब इसके साथ में कीर्टन करो भजन करो पूजन करो पाठ करो सब थी ये प्राण है और प्राण अगर निकल गया तो फिजिकल ड्रिल है जीरो बटे साओ ये शोदा मैया ने कभी हरे राम हरे राम नहीं किया एक कनुआ इदा रहा एक बलुआ क्या कर रहा है एक कनुआ बलुआ ये भगवान के नाम है अरे वो मन में तो भगवान से प्यार था असली चीज वो है राम ही केवल प्रेम पियारा केवल केवल मिलहिन रगुपति बिनु अनुरागा किये जोग जप ग्यान बिरागा ये साथ पक्वास है रोकर पुकारना होगा रूप ध्यान करके ये वाक्षण अक्षरों में लिख लीजिये चाहे आज मान लीजिये और चाहे चौराशी लाग की चक्की पीशने के बाद करोणों जन्मबाद मानिये मानना पड़ेगा रोकर पुकारना होगा भगवान को भोले बालक की तरे आध्या गमत यदिश्रवत सहस्त्रिनी विरूत भी बेद कह रहा है रिख बेद रोकर पुकारो वो अंदर से बाहर आ जाएंगे बनावत नहीं कोहीं कपट चल छिद्र नभावा नहा के धोके नहीं जैसे मा से प्यार करते हो बाप से करते हो बीबी से करते हो पती से करते हो बेटा बेटी से करते हो नहा के करते हो पूरफ के तरह मुह करके करते हो नहीं सदा सरबत्र और क्या रूप बनावेगी भगवान को तो देखा नहीं यह प्रश्ण कर सकते हैं आप तो भगवान ने कहा देखो जी तुम हमारा रूप नहीं बना सकते क्यों इसलिए कि तुम्हारा मन माईक है माया से बना है यह शरीर माया का बना है मन माया का बना है तो मन का चिंतन भी माईक है गो गो चर जह लगी मन जाई सो सब माया जान हुँ भाई लेकिन भगवान कहते हैं मैं तुम्हारे मन के चिंतन को असली चिंतन मान लूँगा और फल दूँगा असली बुदाओ हमारा पिताक कितना दयालू है हम अपने आइडिया से भगवान बना ले काला भगवान पीला भगवान नीला भगवान लंबा मोटा पतला छोटा बड़ा जैसे इच्छाओं सब की पसंद अलग-अलग होती है तो भगवान कहिते अपनी पसंद के अनुसार बना लो मनो मई मणी मई प्रतिमाश्ट विधास मृता भागवत हम लोग जो बाहर पत्थर की मूर्ती में भगवान की भावना करते हैं उसमें बड़ी मुश्किल है क्यों मांगो हमारी इच्छा है आज हम अपने श्याम सुंदर में भगवान की भावना करके और हीरे की माला पहनावें अपने गुपाल जी को जो मूर्ती है लेकिन हीरा तो देखा भी नहीं कभी कहां से लाके पहनाएंगे वो कोहनूर हीरा अपने श्याम सुंदर को पहनाते नहीं पहना सकते जिनके घर में मूर्ती है छोटी मूटी अपूजा करते हैं लोग और बड़े हंकार से जच सहाब एक घंट करते हैं लगत्र सहाब दो घंटा पूजा करते हैं जच सहाब कितने आशू बहाते हैं destiny तो फिर क्या पूजा करते हैं अपनी पूजा करते हैं पिर तो अंकार इतनी छोटी सी बात कि अपना असली रूप रियलाइज कर दो देखो एक कांस्टिबल को कोई परिचे कराता है आपकी तारीफ आप हैट कांस्टिबल है तो ऐसे करता है जी हाँ जी हाँ आप सब इंस्पेक्टर हैं जी हाँ यह नहीं कहता हमको डीसपी को यसपी को डी आई जी को आई जी को दी जी को ढीजी को इने कहता जो है तो हम अनंत पाप किये बैठे हैं और बरतमान में भी कामी क्रोधी लोभी मोही भरे हैं और इन्हीं शब्दों में से कोई बोल देता है आप जरा लो भी हैं क्या कहा आप मैंने ये कहा कि आप जरा लो भी हैं बहुत टेंपरेचर आई आप गुस्टा बहुत करते हैं बुरा न मानिएगा बुरा के जिनी मानेंगे मुझे गुस्टा वाला कही दिया अरे क्या है हमारी हैसियत ये संसारी हैसियत हम कलक्टर हैं कमिशनर हैं गवर्नर हैं अरपती हैं बिल गेट्स हैं ये हैसियत दिखा रहे हैं भगवान के आगे इसकी क्या हैसियत है अनंत कोडि ब्रह्मांद नायक तुम्हारा पिता है तुम उसके पुत्र हो वो तुम्हारे हिर्दें है वो हैसियत अपनी मानो मेरे अंता करन में अनंत कोडि ब्रह्मांद नायक सर्ब द्रश्टा, सर्ब नियंता कितनेन बड़ा आक्चरद है संसार के यागे तो चार दिन का भूखा होता है तो रो देता है कुछ खिला दो और फिर अपनी आत्मा का पती है वो स्वामी है वो उससे मांगना है हम नो उसको जान सकते हैं न देख सकते हैं फिर भी वो कहता है तुम रो कर मांगो मैं सब कुछ दे दूंगा अपने आपको दास बना दूँगा अनो ब्रजाहाम म्यहम नित्यम पूये ये त्यंगरी रेणु भी मैं भक्त के पीछे पीछे चलता हूँ कि उसकी चर्ण धूली पड़े मैं पवित्र हो जाऊँ लेकिन भोले बालक बनकर रोकर मेरा नाम लो मुझको पुकारो हम लोग यही नहीं करते और बहुत कुछ करते और करने का अहंकार और करते हैं चारोधाम कर्याख ए कि तो पई कि मार्चिंग है चारोधाम करने क्यों गये थे किन एमिला लोट कि आए तो यहां से गए रुपया खर्च हुआ हाँ शरीर को भी कष्ट हुआ हाँ हुए है परदेश में तो फिर वहाँ जब पहुंचे तो क्या सोचा हाँ जय हो बद दिन आरायन की लेकिन चार दिन हो गए बच्चा बीमार था उसका क्या हुआ होगा और वो इंकम ट्रेक्स का मामला भी आया है और वो भी है यह मंदिर में बैट का संसार का चिंतन हो रहा है तीर्थ करने के बाद तो मन शुद्ध होना चाहिए तो उल्टा हो गया फल पर विचार नहीं करते हम लोग कर्म पर विचार करते हैं बस वो सब लिख लिया गया कि हमने चारोधाम किया है हमारे पंडिक जी ने कह तुमको मरने के बाद बैकुंट मिल जाएगा यानि हमको ठगने के लिए भगवान नहीं मिला है भगवान कुछ कहते हैं हम कुछ करते हैं मन नहीं देना चाहते हैं और सब कुछ ले लो और भगवान केवल मन चाहते हैं इसलिए रूप ध्यान रूप ध्यान रूप ध्यान सबसे पहले आप लोग को करना चाहिए फिर कीर्टन करो कुछ करो और रूप ध्यान स्वेच्छा पूर्वक्त उनका श्रेंगार स्वेच्छा पूर्वक्त धरो मत शूट पहना दो अगर आज भगवान अवतार ले किसी के घर में तो पीतांबर पहनेंगे आज कल तो एक महीने के बच्चों को लोग पैंट पहना देते हैं तो भगवान भाव के भूखे हैं भावग्राह्य मनीडा ख्यम्बेद कहता है तुम जिस भाव से भी बगवान की उपासना करो मन को लगाओ बस अरे भै से कंस ने मन लगा दिया भै से ये इसमें भी स्री कृष्ण है ये इसमें भी स्री कृष्ण है खाना आया थाली फेग दिया इसमें भी स्री कृष्ण है बस भगवत प्राप्ति हो गई गो लोग गया मन का अटाइटमेंट होना चाहिए चाहे जान के जहर पियो चाहे कोई अνजाने में पिला दे मरोगे चाहे जान के अम्रित पीो और चाहे कोई अंजाने में पीले अमर होगा चाहे कोई सती होने जाए उसको भी आग जलाएगी किसी का हाथ पेर बांद के आग में डाल दो वो भी जले गया मन का लगाव भगवान में होना चाहिए बस जितने सेकंड आपके मन का लगाव भगवान में हुआ पूरी राइफ में बस उतने सेकंड का आपका मानव देह सफल है बाकी सब मिरर्थक एक खरप कमा लिया दस बच्चे पैदा कर लिये एक हजार कोठियां खड़ी कर दी अरे जब बिटा जाओगे तो शरीर भी धरा लिया जाएगा ये कमाल नहीं है कुछ कमाल ये है कि मानो देह का कितना भाग हमने भगवान की ओर लगाया और कितना भाग निरर्थक गमाया इसोचो रोज पांच मिनट बैट के सोचा करो आज दिन भर में हमने क्या कमाया क्या गमाया तो फीलिंग हो ति कल कमाना चाहिए भगवान का चिंतन करना चाहिए अरे पता नहीं कब शरीर छिंजा है इस शरीर का कोई भरोसा महापुरुष भी नहीं करता आदि जगत गुरू शंकराचार्ज 32 साल 6 महीने में ही संसार से गए जाना पना अरे बड़े ज्यानी थे बड़े महात्मा थे जगत गुरू के बाब थे अरे कोई थे जी जब जाना है टाइम हो गया जाना होगा अरे पैदा होते ही लोग चले जाते आप तो रोज देखते हैं फिर अपने लिए क्यों नहीं सोचते अरे मैं तो 40 साल का हूँ मैं तो 50 साल का हो गया 10 साल वाले भी चले जा रहे हैं कितने ये रियलाइस करना चाहिए और टाइम का उपयोग करना चाहिए जो शरीर के लिए आवश्यक टाइम देना है दो लेकिन उस समय भी ध्यान रखो ये हमारे हिर्दय में हैं और बाकी टाइम को तो बिलकुल भगवान की ओर लगाओ बैट गए बीबी से गप्पे हो रही है बेटे से गप्पे हो रही है खाडी टाइम में पडोजी के या जाके गप्पे कर रहे हैं ये क्या है ये शरीर को किसी प्रकार समाप्त करने का प्लान है बाह बड़े पुद्धिमान है आप मरने के बाद क्या होगा मरने के बाद चार बाग ने कहा है कुछ नहीं होता हमने वही मान लिया है आएसे नहीं काम चलेगा इसलिए जितने भी शाष्ट्रवेद के ज्ञान हैं वो यहीं पर आके समाप्त होंगे भगवान का रूप ध्यान करते हुए उनके दर्शन की परमभ्याकुलता पैदा करो रो कर पुकारो उनसे संसार न मांगो मोक्ष भी न मांगो उनका दर्शन मांगो उनका प्रेम मांगो बस ये अंत्यम बुद्ध्यमत्ता इतना ज्ञान बहुत परियाप्त हैं इसी ज्ञान को देने के लिए बेद एक लाख मंत्र और छेचे दर्शन अठारा पुरान चार लाख अश्लोक बेदव्यास जी ने बेद का विभाग किया उनका नामे पढ़ गया बेदव्यास व्यदधात यग्यसंतत्याई भेद मेकम चतुर विधम एक बेद को चार बेद बना दिया बेदान्त बनाया महाभारत लिखा अठारा पुरान लिखे गीता लिखे ब्रह्मसूत्र लिखे लेकिन द्यांदो बेदान्त बेद सुषनाते गीताया अपिकरतरी परिताप वतिव्यासे मुयत्य अज्यान सागरे अज्यान सागर में अज्यान ग्यान नहीं अज्यान सागर में गोते लगा रहे हैं इतना लिखने के बाद बड़ी अशान्ती हो रही है टेंशन नारद जी आए नारद जी से पूछा मुझे क्या हो गया है उन्हें का तुमने जो कुछ लिखा है वो स्रीकृष्ण भक्ती पर नहीं लिखा और तमाम लिखा किम्बा भागवता धर्मा वो नहीं दुरूपित किया इसलिए ये हालत है अब तुम पहले भक्ती करो रोकर पुकारो श्रीकृष्ण को फिर उनका धर्शन हो जाए जब तब भागवत लिखो तो अपश्रत पुरुषम पूर्वम रोने भक्ती की अभगवान के दर्शन किये फिर भागवत लिखा ताब लक्ष की प्राप्ती हुई इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि रूप ध्यान ही साधना है रूप ध्यान ही उपासना है मन का लगाना ही भक्ती है और सब शारीरिक वरक है वो भगवान के हाँ नोट नहीं होता अरे हमारी दुन्यावी गवण्मेंट में भी अपराध को मन की मनशा से जोड़ा जाता है इसने मर्डर किया हाँ मन की मनशा थी इसकी अगर वो साबित नहीं होती तो फासी नहीं होगी मार्डर करने से फांशी थोड़े हो जाएगी अरे पुलिस वाले कितने मार्डर करते हैं मजिस्टेट के आर्डर पर एए चला जो गोली पब्लिक के ऊपर खुले आँ चोरी चोरी नहीं और वो बता रहा है हाँ साब मैंने गोली चलाया लेकिन आप फांशी नहीं दे सकते क्योंकि हमने मजिस्टेट के आर्डर से चलाया था मेरी मैंशा नहीं है उसको मारने की दुश्मनी नहीं है तो भगवान के यहां तो वो बैठे बैठे हमारे मन के आइडियाद नोट करते हैं कर्म नहीं हम कर्म को लेके बड़े भिभोर हैं ना ना मन का आइडिया, मन का चिंतन, मन का राग, मन का बैराग, बस मन का सब कुछ तो रूप जान पूर्बग संकीतन करने का अभ्यास आप लोग करें चाहे अकेले में करें, चाहे सामूहिक करें तो फिर अंता करण की शुद्धी होगी जब अंता करण शुद्ध हो जाएगा, तब गुरु कृपा होगी, भगवत कृपा होगी तब दिव्य शक्ती मिलेगी मन में, आँख में, कान में, नासिका में, रसना में, तवचा में तब भगवान को आप इन आखों से देखेंगे भगवान के शब्द इन कानों से सुनेंगे ऐसे नहीं इसलिए रूप ध्यान पर प्रमुख ध्यान देना है ये प्रमुख बात समझे रहिए और अभ्यास भी की दिए कहीं भी जाएए बीच बीच में, एक सेकंड को हाँ, हमारे हिर्दे में बैठें हाँ, बैठें फिर अपना काम कर रहे है हमारे हिर्दे में बैठें हाँ, बैठें ये रिलाइजेशन कीजिए महसूस कीजिए, बार-बार सदा आप बिभोर रहेंगे मझे किसकी परवा है मेरे हिर्दे में वो बैठें और अपनाध भी नहीं करेंगे और प्राइबेसी भी खतम हो जाएगी लोग आप लोग सोचते हैं न कोई बात किसी के खिलाफ कोई गलत काम की वो बंद कर देंगा रे वो नोट हो जाएगा इस प्रकार रूप ध्यान पर विशेश ध्यान देते हुए साधना आप लोग करते रहें